Good morning all of you. आज के इस क्लास में हम देखते हैं Sanse organ window to the world. इसको हमने पहले रीड आउट कर चुके हैं। इसमें हमारे सेंस ऑर्गन फाइव होते हैं, eyes, ear, nose, tongue and skin. Eyes help करती है देखने के लिए, to see, ear to hear, nose to smell, tongue to taste and skin to feel. ये हम इसको रीड आउट कर चुके हैं। अब हम देखते हैं sense of vision. Sense of vision, इसमें हम देखते हैं eyes are the sense organ of vision और साइट। Sanse of vision मतलब देखने का संवेदना, देखने की संवेदना, ठीक है। तो इसमें eyes are the sense organ, eyes क्या है हमारे सेंस ऑर्गन है, संवेदी अंग है, ऑफ vision किसके, देखने के, या साइट दृश्य के। They help us to see various shape. They मतलब ये, ये कौन, eyes. Eyes help us, eyes हमारी सहायता करती हैं, अस मतलब हमारी, टू सी देखने के लिए, वेरियस शेप अनेक प्रकार की आकृतियाँ, वेरियस मतलब अनेक, शेप मतलब आकृतियाँ, कलर्स एंड मूवमेंट्स, मूवमेंट्स होती है गतिविधियाँ, अराउंड अस हमारे चारों तरफ, अस मतलब हमारे और अराउंड मतलब चारों तरफ। आईलिड्स, आईलिड्स होते हमारी आँख की पलकें। प्रिवेंट the dust, eyelid जो आईलिड होती हैं ये प्रिवेंट, प्रिवेंट मतलब रोकना, the dust and other particles from entering our eyes, ये डस्ट पार्टिकल और दूसरे डस्ट को और दूसरे पार्टिकल्स को आंखों में एंटर करने से रोकती हैं। We can express our feelings and emotions through our eyes, हम हमारे एक्सप्रेशन और फीलिंग को आईज के द्वारा समझा सकते हैं। Eyes help us to read newspaper, books and watch TV. Eye होती है ना, वो हमारे न्यूज़पेपर और बुक्स और टीवी को पढ़ने में मदद, टीवी देखने में मदद करती है। अब हम देखते हैं Sanse of hearing. Sense of hearing के अंदर Sanse of hearing, sense of hearing मतलब सुनने की संवेदना। यहाँ पे तो डायग्राम के अंदर आपको दिखा रखा है, हम सुनते कहाँ से हैं, कान से, और कान में कभी भी हमें नुकीली वस्तु या फिर कोई तिनका वगैरह कान में नहीं देना चाहिए। Ears are the sense organ of hearing different sound, different मतलब अलग अलग, साउंड मतलब आवाज़। ईयर्स कान, are the sense organ, are मतलब हैं, the sense organ संवेदी अंग, ऑफ हियरिंग सुनने के संवेदी अंग कौन होते हैं, कान होते हैं। वो डिफरेंट साउंड्स को सुन सकते हैं। They help us to understand pleasant and unpleasant sound. They मतलब वे, हेल्प अस हमारी सहायता करते हैं, टू अंडरस्टैंड समझने के लिए, प्लीजेंट और अनप्लीजेंट साउंड, अच्छी लगने वाली और जो अच्छी नहीं लगती, सुहावनी और प्लीजेंट मतलब मधुर आवाज़, मीठी आवाज़, और ये शोर वाली आवाज़। जो अनप्लीजेंट साउंड होती है वो वैसी होती है शोर, जो हमें पसंद नहीं होता है।
A part of the ear help in maintaining the balance of the body also. A part of the ear, a part, part मतलब भाग, ऑफ द ईयर कान का, help us, helps in maintaining the balance of the body. Maintaining मतलब बनाए रखता है, द बैलेंस, बैलेंस मतलब संतुलन, ऑफ द बॉडी आल्सो मतलब जो हमारा कान है वो सुनने के साथ साथ हमारा बॉडी का बैलेंस भी बनाए रखता है। We must not use sharp object to clean our eyes. We must not, हमें नहीं चाहिए यूज़ करना, शार्प ऑब्जेक्ट नुकीली वस्तु, टू क्लीन आवर ईयर्स हमारे ईयर्स को साफ करने के लिए नुकीली ऑब्जेक्ट या नुकीली वस्तु का उपयोग करना नहीं चाहिए। Ears warn us of dangers like car horn while crossing the road. Ears जो कान होते हैं, वार्न अस हमें चेतावनी देते हैं, ऑफ डेंजर खतरे की, लाइक कार हॉर्न जैसे कार का हॉर्न बजता है, वाइल जब क्रॉसिंग द रोड जब हम रोड को क्रॉस करते हैं, एंड बार्किंग ऑफ डॉग्स और कुत्ते की भौंकने की आवाज़ भी हमें डेंजर से वार्न करती है। The message of the sound is sent to the brain. जो मैसेज होता है ना साउंड का, साउंड का जो मैसेज है वो कहाँ भेजते हैं? ब्रेन में भेजते हैं। We get instructions from the brain how to react to different sound. We get instruction, फिर हमें माइंड से क्या मिलता है? इंस्ट्रक्शन मिलते हैं फ्रॉम द ब्रेन, ब्रेन से इंस्ट्रक्शन मिलते हैं या फिर सूचनाएँ मिलती हैं how to react to different sound, कि अलग अलग साउंड के प्रति हमें किस प्रकार से रिएक्ट करना चाहिए, किस प्रकार से हमें रिएक्शन करनी चाहिए, क्रिया करनी चाहिए। नेक्स्ट हमारा Sanse of smell. Sense of smell, sense मतलब संवेदना, ऑफ स्मेल मतलब सुगंध या फिर गंध की संवेदना। Nose is the organ of detecting various smells. Nose है एक ऑर्गन जो कि अनेक प्रकार की स्मेल्स को डिटेक्ट कर सकता है, पहचान सकता है। डिटेक्ट मतलब पहचानना। The opening in the nose are called nostrils. जो नाक हमारे खुलते हैं उन छेद को बोलते हैं नोस्ट्रिल। क्या बोलते हैं? Nostril. The smell enter the nose through this nostril. और कोई भी स्मेल होती है वो इन नाक के छेद होते हैं ना नोस्ट्रिल, इनके द्वारा ही हमारे नाक के अंदर प्रवेश करती है। The message is sent to the brain by the nose and the brain tell us. जो स्मेल होती है वो हमारे नाक के अंदर प्रवेश करती है नोस्ट्रिल के द्वारा, और message is sent to the brain, और मस्तिष्क को मैसेज जाता है, ब्रेन को मैसेज जाता है बाय द नोज, नोज के द्वारा। And the brain tell us if it is good और फाउल स्मेल। ये हमें ब्रेन बताता है कि कैसी स्मेल अच्छी है या बेकार। गुड मतलब अच्छी और फ्यूल मतलब बेकार, गंदी।
यहाँ पे एक हम ब्रेक ले सकते हैं, आप भी अपने घर पे कर सकते हो। ब्लाइंड फोल्ड योर फ्रेंड, एक अपने दोस्त की आंखों में पट्टी बांधनी है। ब्लाइंड फोल्ड मतलब पट्टी बांधना। You can invite more friend too, आप एक से अधिक फ्रेंड भी रख सकते हो, लेकिन अभी कोरोना चल रहा है इसलिए मत बुलाना, अपने घर के मेंबर के साथ ही कर लेना। Place different thing with various fragrance before him, उसके सामने अलग अलग प्रकार की फ्रेगनेंस सुगंध वाली वस्तुएं रखेंगे और उनको कहेंगे कि वो पहचाने उनकी को ये खुशबू किस चीज़ की है, और आप इसके लिए इसको पॉइंट भी दे सकते हैं। अब है Sanse of taste, टेस्ट का जो संवेदना है, हम टेस्ट किससे करते हैं? जीभ के द्वारा करते हैं। हमें खट्टा है, मीठा है, कड़वा है, जो भी टेस्ट होता है किससे पता चलता है? जीभ से, टंग से। तो tongue is the organ of our taste, tongue है हमारा एक ऑर्गन है जो टेस्ट के लिए जाना जाता है। The taste buds on the tongue help us to differentiate between sweets, sweet, salty, bitter और श्योर टेस्ट। जो टेस्ट बड होती हैं हमारी जीभ के ऊपर, टंग के ऊपर, इस प्रकार की क्या होती हैं, टेस्ट बड होती है इस प्रकार से। वो हेल्प करती है डिफ्रेंशिएट बिटवीन, ये जो टंग होती है ना, ये हमें हेल्प करती है डिफरेंट मतलब अलग अलग पहचानने के लिए, क्या मीठे में, नमकीन में, कड़वे में और खट्टे में। Tongue helps us to speak, tongue हमें हेल्प करती है, सहायता करती है टू स्पीक बोलने में। It also help in mixing the saliva with the food to help in digesting it. It मतलब यह है, यह कौन? टंग। आल्सो हेल्प, यह इसमें भी सहायता करती है किसमें? मिक्सिंग द सलाइवा, सलाइवा मतलब लार, लार को मिलाने में, विद द फूड भोजन के साथ लार को मिलाने में सहायता करती है। To help in digesting it, ताकि टू हेल्प सहायता करे, इन डाइजेस्टिंग इट इसको डाइजेस्ट करने में, पचाने में। द Sanse of smell, जो सूंघने की जो सेंस है, संवेदना है, एंड टेस्ट गो टुगेदर, और टेस्ट होता है ये साथ साथ चलते हैं। When we smell something good our brain send a message to our mouth. When जब, वी स्मेल समथिंग गुड, जब हम कोई अच्छा सुगंध अच्छी सुगंध लेते हैं, स्मेल लेते हैं, our brain send a message to our mouth, हमारा ब्रेन होता है वो एक मैसेज भेजता है हमारे मुंह को। एंड इट स्टार्ट वाटरिंग, और इस मुंह में लाल पानी आना शुरू हो जाता है, मतलब लार आना शुरू हो जाता है। ऑन द अदर हैंड, दूसरी तरफ, a bad smell puts us off, और एक गंदी स्मेल होती है वो हमारा मूड क्या कर देती है, ख़राब कर देती है, है ना। फिर आगे है sense of touch, sense of touch संवेदना, किसकी? टच की, स्पर्श की संवेदना। Skin is the organ for touch, और हम ये टच किसके द्वारा पहचानते हैं? स्किन के द्वारा। तो स्किन एक ऑर्गन है किसके लिए? स्पर्श के लिए। It is the largest organ of our body. It is यह है, यह कौन? Skin. The largest organ, largest मतलब सबसे बड़ा ऑर्गन ऑफ आवर बॉडी, हमारी बॉडी का। It help us to sense hot, यह, यह हमें हेल्प करती है अस टू सेंस, सेंस मतलब इसकी संवेदना देती है कि गर्म है, cold, smooth, rough, hard and soft sensation. तो ये जो स्किन के द्वारा पता चलता है कि गर्म है, ठंडा है, मुलायम है या फिर रफ है, खुरदरा है, हार्ड कठोर है या मुलायम है, ये सब सेंसेशन, ये संवेदना किससे मिलती है हमें? ये सब मिलती है हमें स्किन से। It protect the entire body, जो हमारी स्किन है वो पूरे बॉडी को प्रोटेक्ट करती है। It also maintain the temperature of the body by sweating. जो है इट आल्सो मेंटेन, ये मेंटेन करती, बनाए रखती है the temperature of the body, body का तापमान किसके द्वारा? बाय स्वेटिंग, पसीना निकालने की प्रक्रिया के द्वारा। क्योंकि जैसे जैसे हमारे शरीर से पसीना निकलता है तो हमारे बॉडी का टेम्परेचर क्या हो जाता है? गर्मी के अंदर कम हो जाता है। Our sense of touch help in keeping us safe, keeping us safe. हमारा जो सेंस ऑफ टच है ना वो हमें क्या रखता है? सुरक्षित रखता है। We can feel the different between, we can the we can feel the difference between pricking of a needle. हम महसूस कर सकते हैं डिफरेंस, अंतर between pricking of a needle, एक सुई की चुभाहट को, and soft touch of flower, एक फ्लावर के सॉफ्ट टच को हम महसूस कर सकते हैं, उसमें हम अंतर कर सकते हैं। और ए बेबी, और एक बेबी की जो सॉफ्टनेस होती है ना उसको महसूस कर सकते हैं। All parts of our body give us a sense of touch. हमारे बॉडी के सभी पार्ट्स क्या देते हैं हमें? एक सेंस देते हैं, संवेदना देते हैं स्पर्श की। As there is skin present everywhere, क्यों? क्योंकि वहाँ पर हर जगह पर स्किन प्रेजेंट होती है। एवरीवेयर मतलब प्रत्येक जगह पर। एक है लाइफ का lesson. All kind of touch are not pleasant, सभी प्रकार के जो स्पर्श होते हैं वो अच्छे नहीं होते बेटा। Some of them make us feel uncomfortable, उनमें से कुछ क्या होते हैं जिसको मेक अस फील अनकम्फर्टेबल, आप ऐसे समझ लो कि जिसको हमें अगर छूने से अगर हमें आरामदायक महसूस ना हो, हमें थोड़ा सा अनकम्फर्टेबल होता है। Don't keep it a secret, इसको हमें सीक्रेट नहीं रखना चाहिए। If someone gives you a bad touch, उसको हम बोलते हैं बैड टच। अगर कोई हमें बैड टच करता है तो उसको सीक्रेट नहीं करना चाहिए, इसको चुपचाप नहीं रखना चाहिए, इसको इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए। किसको? इन्फॉर्म you your teachers और पेरेंट्स, इसकी इन्फॉर्मेशन देनी चाहिए अपने टीचर को, अगर घर के बाहर हैं तो अपने टीचर्स को, स्कूल के अंदर हैं या फिर अपने पेरेंट्स को देनी चाहिए। As they will keep you safe and sound, वो तुम्हें बिल्कुल सुरक्षित रखेंगे और तुम्हारे लिए आवाज़ भी उठाएँगे। तो कोई भी बैड टच की इन्फॉर्मेशन होती है उसको चुपचाप रख के सहन नहीं करना चाहिए। इसकी इन्फॉर्मेशन अपने से बड़ों को दें, या तो अपने पेरेंट्स को दें या अपने टीचर्स को जरूर दें। आगे हम देखते हैं differently able people. Differently abled people, निःशक्त जन लोग, ऐसे लोग जिनका कुछ न, जैसे कि जैसे हम मान सकते हैं डिफरेंटली एबल्ड ऐसे पर्सन होते हैं जिनकी किसी न किसी रूप से विकलांग होते हैं, जैसे आँखें नहीं उनके, वो देख नहीं पाते, या फिर उनके कान सुन नहीं पाते, या फिर उनके मुंह से वो बोल नहीं पाते। तो इस प्रकार के लोग कैसे होते हैं? Differently abled people.
देखते हैं हम। There are many peoples whose body part do not function properly. हम ऐसे बहुत से लोग देखते हैं जिनके बॉडी पार्ट प्रॉपर तरीके से फंक्शन नहीं करते। They are special और डिफरेंटली एबल्ड पीपल। ऐसे लोग कैसे होते हैं? स्पेशल होते हैं, विशेष होते हैं और डिफरेंटली एबल्ड पीपल होते हैं। People who can not hear are called hearing impaired. ऐसे लोग जो सुन नहीं सकते, कैन नॉट हियर, हियर मतलब सुनना, उसको बोलते हैं हियरिंग इम्पेयर्ड। हियरिंग इम्पेयर्ड बोल सकते हैं हम डीफ या बहरा। And people who can not speak are speech impaired. और ऐसे लोग जो कि बोल नहीं सकते बोलते हैं स्पीच इम्पेयर्ड, गूंगा। Such people communicate with the help of sign language. इस प्रकार के लोग जो बहरे और गूंगे होते हैं वो साइन लैंग्वेज की मदद से कम्युनिकेट करते हैं, मतलब बातचीत करते हैं। We should be sensitive towards the differently abled people. हमें इन लोगों के प्रति क्या होना चाहिए? सेंसिटिव होना चाहिए, संवेदना रखनी चाहिए। We must come forward to help them. हमें उनकी सहायता के लिए फॉरवर्ड आगे आना चाहिए। फॉरवर्ड मतलब आगे। We must support them wholeheartedly. हमें उनकी सहायता पूरे दिल से करनी चाहिए। We must not pity them. हमें उन पर दया नहीं दिखानी चाहिए कि आए बेचारा कितना ऐसा है, ऐसा है, इस प्रकार से हमें नहीं बोलना चाहिए। और show our sympathy towards them. हमें उसके प्रति दया और सिंपैथी नहीं दिखानी चाहिए। They are, they are a part of our society. They are a part of society just as we all are. वे हमारी सोसाइटी का क्या है? पार्ट हैं, जैसे कि हम सब हैं। We must help them to lead a normal life with dignity. हम उनको हेल्प कर सकते हैं कि वो नॉर्मल लाइफ जी सके अपनी डिग्निटी के साथ, अपने स्वाभिमान के साथ। Many people are insensitive towards needs of such people. अनेक लोग इनसेंसिटिव होते हैं, असंवेदनशील होते हैं। टुवर्ड्स मतलब की तरफ, नीड्स ऑफ सच पीपल, ऐसे लोगों, सच मतलब इस प्रकार या ऐसे, ऐसे लोगों की आवश्यकताओं के प्रति क्या होते हैं? इनसेंसिटिव होते हैं, असंवेदनशील होते हैं। दे थिंक दैट, वे सोचते हैं कि सच पीपल आर एबनॉर्मल, ये लोग कैसे होते हैं? एबनॉर्मल है। But this is not true, लेकिन ये सही नहीं है। Many people like Helen Keller, Louis Braille and Marla Rang have proved their capabilities in spite of being differently abled. अनेक प्रकार के लोग जैसे कि हेलन केलर, हेलन केलर एक ऐसी लेडी थी जो जन्म के समय तो बिल्कुल स्वस्थ थी, लेकिन किसी बीमारी के कारण उसके देखने की, सुनने की, बोलने की क्षमता खो जाती है। फिर अपने टीचर की सहायता से वो पढ़ना सीखती है और एक बहुत ही अच्छी वक्ता और लेखिका बन जाती है। लुइस ब्रेल, लुइस ब्रेल ऐसे व्यक्ति थे जिन्होंने जो देख नहीं सकते उन लोगों के लिए ब्रेले स्क्रिप्ट की खोज की थी। इसी प्रकार से माला रंग है, ये ऐसे हैं, इन्होंने शुद्ध कर दिया कि capabilities in spite of being differently abled, मतलब निःशक्त होकर भी वो क्या होती है, इसके अंदर कैपेबिलिटी होती है, योग्यता होती है, योग्यता पाई जाती है। तो इस वीडियो में हम इतना ही करेंगे। नेक्स्ट वीडियो इसकी एक्सरसाइज क्वेश्चन से देखते हैं, तब तक आप इसको रिवाइज कीजिए। ओके बेटा।